दोस्तों, इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को भारत पेट्रोलियम कॉर्पोरेशन समेत सात ऐसे स्टॉक्स बताने जा रहा हूं जिन्होंने यहाँ पे stock bonus, stock split and dividend announce कर दिया है। मैं हूं आरुष, आप देख रहे हैं FinoMedia By Aarush. आइए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। चलिए दोस्तों, बात करते हैं यहाँ पे हमारे पहले स्टॉक की। तो कंपनी का नाम है मंगलम सीमेंट। कंपनी का करंट स्टॉक प्राइस 316 रुपीस के ऊपर में चल रहा है। कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया 1.50 रुपीस का एंड इस डिविडेंड को देने की जो एक्स डेट होने वाली है वो ट्वेंटी एट्थ ऑफ जुलाई की होने वाली है एंड वही जो रिकॉर्ड डेट है वो भी सेम डे की होने वाली है, यानी कि ट्वेंटी एट्थ ऑफ जुलाई की। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है E F C limited. Company का करंट स्टॉक प्राइस 930 रुपीस के ऊपर में चल रहा है। कंपनी ने यहाँ पे stock split अनाउंस कर दिया वन इस टू फाइव के रेशियो से, जिसका मतलब यह है अगर आपके पास में इस कंपनी का एक स्टॉक है तो यहाँ पे आपका जो एक स्टॉक है वो टोटल पांच स्टॉक्स में कन्वर्ट हो जाएगा। एंड इस stock split को देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो अभी तक अपकमिंग में है। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है कैरा कैन लिमिटेड। कंपनी का करंट स्टॉक प्राइस 2621 रुपीस के ऊपर में चल रहा है। कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया ट्वेल्व रुपीस का एंड इस डिविडेंड को देने की जो एक्स डेट होने वाली है वो ट्वेंटी एट्थ ऑफ जुलाई की होने वाली है एंड वही जो रिकॉर्ड डेट है वो भी सेम डे की होने वाली है, यानी कि ट्वेंटी एट्थ ऑफ जुलाई की। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है Bengal tea fabrics limited. Company का करंट स्टॉक प्राइस 80 रुपीस के ऊपर में चल रहा है। कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया वन रुपीस का एंड इस डिविडेंड को देने की जो एक्स डेट होने वाली है वो भी सेम डे की होने वाली है ट्वेंटी एट्थ ऑफ जुलाई की एंड वही जो रिकॉर्ड डेट है वो भी सेम डे की होने वाली है, यानी कि ट्वेंटी एट्थ ऑफ जुलाई की। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है रेक लिमिटेड। कंपनी का करंट स्टॉक प्राइस 153 रुपीस के ऊपर में चल रहा है। कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है 4.35 रुपीस का एंड इस डिविडेंड को देने की जो एक्स डेट होने वाली है वो फोर्टीन्थ ऑफ जुलाई की होने वाली है एंड वही जो रिकॉर्ड डेट है वो भी सेम डे की होने वाली है, यानी कि फोर्टीन्थ ऑफ जुलाई की। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है Bharat petroleum corporation limited. Company का करंट स्टॉक प्राइस 359 रुपीस के ऊपर में चल रहा है। कंपनी ने यहाँ पे बोर्ड मीटिंग ऑर्गेनाइज करी है आज के दिन, यानी कि ट्वेंटी एट्थ ऑफ जून को एंड जो पर्पस रहने वाला है मीटिंग का वो राइट इश्यूज को लेकर रहने वाला है। मतलब आज कंपनी यहाँ पे राइट इश्यूज अनाउंस करने वाली है और राइट इश्यूज के अंदर क्या होता है, एग्जाम्पल देके समझाता हूँ। आप कंपनी के स्टॉक्स को जो है डिस्काउंटेड प्राइस पे ले सकते हो। मान लेते हैं कंपनी ने यहाँ पे राइट इश्यूज अनाउंस कर दिए फिफ्टीन इस टू टेन के रेशियो से, तो इसका मतलब यह है अगर आपके पास में इस कंपनी के 10 स्टॉक्स ऑलरेडी हैं तो आप और 15 स्टॉक्स को ले सकते हो एट ए डिस्काउंटेड प्राइस। मतलब मार्केट प्राइस से कम प्राइस पे आपको और 15 स्टॉक्स मिल जाएंगे अगर आपके पास में इस कंपनी के 10 स्टॉक्स होंगे। ये मैंने खाली एग्जांपल दिया, अगर कंपनी फिफ्टीन इस टू टेन के रेशियो से ऐसे अनाउंस करेगी राइट इश्यूज तो ऐसा होगा, वरना रेशियो कुछ भी हो सकता है, वो जैसे ही अनाउंस होगा मैं आप लोगों को इंटीमेट कर दूंगा। आइए बात करते हैं यहाँ पे हमारे अगले एंड लास्ट स्टॉक की। तो कंपनी का नाम है Bhansali engineering and polymer. Company का करंट स्टॉक प्राइस 129 रुपीस के ऊपर में चल रहा है। कंपनी ने यहाँ पे stock bonus अनाउंस किया है वन इस टू टू के रेशियो से, जिसका मतलब यह है अगर आपके पास में इस कंपनी के दो स्टॉक्स हैं तो यहाँ पे आपको एक स्टॉक एज अ Bonus मिलेगा। मतलब टोटल में यहाँ पे आपके जो दो स्टॉक्स होंगे वो तीन स्टॉक्स में कन्वर्ट हो जाएंगे।
एंड इस stock bonus को देने की जो एक्स डेट होने वाली है वो फिफ्थ ऑफ जुलाई की होने वाली है। एंड वही जो रिकॉर्ड डेट है वो भी सेम डे की होने वाली है, यानी कि फिफ्थ ऑफ जुलाई की। एंड दोस्तों आज की वीडियो के अंदर इतना ही। यही सात स्टॉक्स थे जिन्होंने यहाँ पे stock bonus, stock split and dividend announce किया था। अब अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो वीडियो को जरूर से लाइक कर दीजिएगा, इस चैनल को भी जरूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा, because Finomedia के अंदर आपको ऐसी स्टॉक मार्केट से रिलेटेड कंटेंट देखने को मिलता रहेगा। चलिए मिलेंगे किसी और वीडियो के अंदर, टिल then bye.